हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो सूरज केम्प्यूटर दिस गोपाल कुमार तोड़े आपको दिखाऊंगा कि हाओ टो चेंज कीबोर्ड इन अब देखो गए कि इसका की है बहुत कमजोर होता है तो आप देख रहें यहां पर की उखड़ गया और यह देखने भद्दा लग रहा है इसलिए किस्टमर में बोला है कि इसको चेंज करना है तो मैं आपको दिखाऊंगा यह हमारे पास नया की बोर्ड है और इसे कैसे निकाल देंगे जैसे आपने देख लिए हमने बैटरी बाहर निकाल दिया है तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे कि इस लैप्तोप की बैटरी बाहर निकाल देंगे जैसे आपने देख लिए हमने बैटरी बाहर निकाल दिया है और एक दू स्कूरू खोलने पड़ेंगे हम तो वो खोलते हैं यह दो इसक्रूप बूलने के बाद यह यहां से आप देखो भी कि इसका जो टॉप का कवर होता है वो बाहर निकल आता है वो जो टॉप का कवर है यह टॉप का कवर है जिसमें स्विच होता है पावर का यह पावर की सब्विट होती है और यहां से यह कीवोड खुल जाता है लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि बहुत सारे लैप टॉप में कीवोड के भी स्कुरू होता है जिसमें भी दो तीन श्कुरा है जो मकम हो लेंगे ज Shift प्रबट 1 बिर 1 बिर 1 बिर इस तरह से तीन स्क्रू कोलने के बाद यह जो कीबोर्ड है वो बाहर निकल आता है कीबोर्ड का जो यहाँ पर कनेक्टर होता है कनेक्टर को अलके सा अचाने के बाद कीबोर्ड को आतमे आता है इस तरह से कीबोर्ड में कुछ होता नहीं है बस एक पतली सी की पैड होती है उसके बाद ये दूसरा कीबोर्ड जो हमारे पस नया है सेम लगाएंगे इस करें सोला पाद अचला शूसरा होती है पिलाद लगाँ जिपल्दल्ड एक युग टूस्से, लेंगे लेटी लेज़, बाद जाएंगे जड़को में एक बाद जगाद केंटोर्दटाँ प्रूसरा फ्री टूसरा होता है जैसे निकालते हैं उसी तरह से इसको लगाना होता है लगाने के बाद इसको बापिस फिक्स करके इसे पहले स्विच का जो बाए निकल गया है जो हम लगा देंगे और इसको बापिस फिक्स करने के बाद जहां जहां से हमने इसके बनका इसके बाक साइट से वहाँ वहाँ पे इसको फिट करके और इसको चेक करें इस तरह से जितने भी laptop होते हैं आपके घरोड रेक्स एच्की होगेजया, Dell लेंभोगेज़, जाए तो हमें कॉल कर सकते हैं गन्यवाद